नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। मुझे बहुत से कमेंट आ रहे थे मेरी जो दूसरी वीडियो बनाई है मैंने बाबा जालंधर नाथ जी के जन्म के बारे में और कनीफा नाथ जी के जन्म के बारे में। तो उस वीडियो में जो कमेंट आए थे उसके अकॉर्डिंग मैं इन, उनके जन्म की एक कथा दोबारा डाल रहा हूँ, क्योंकि उस वीडियो में मेरी जो आवाज़ थी वो सही नहीं आ रही थी, कट कट के आ रही थी। तो आज मैं आपको इसके बारे में पूरी जानकारी दूंगा। कुरुवंश में महाराज जन्मजय के बाद सातवें राजा वृषभा ने हस्तिनापुर पर शासन करते हुए सोम यज्ञ करना प्रारंभ किया। उसने पहले शिवजी की प्रलय अग्नि में कामदेव को जलाया, फिर अग्नि के पेट में खुद चले गए। ये देखकर अंतरिक्ष नारायण ने संचार कर अग्निकुंड में डाला। पूर्ण आहुति के पश्चात यज्ञकुंड की रक्षा हेतु ब्राह्मणों ने हाथ डाला, तभी उनके हाथ एक बच्चा लगा। जब बच्चे के रोने के स्वर सुनाई दिए तो पुरोहित ने राजा से बच्चे के बारे में कहा। तब बच्चे को देखकर विश्रवा राजा को संतोष हुआ। उन्होंने उस बच्चे को अपनी गोद में उठाया और खूब लाड प्यार किया और वे सोचने लगे, ये तो प्रत्यक्ष मदन अवतार है। फिर वे बच्चे को लेकर रानी के पास चले गए, जिनका स्वरूप देवांगना के समान सुंदर था। तब रानी ने पूछा कि हे महाराज, ये बालक किसका है? तब राजा ने उत्तर दिया, ये अग्नि से उत्पन्न अग्नि देवता का आशीर्वाद है। उसके बाद बहुत बड़ा महोत्सव मनाया गया। फिर दान पुण्य करके बालक के नामकरण की रस्म की गई और बालक का नाम जालंधरनाथ रखा। इसी प्रकार समय व्यतीत होते होते जालंधरनाथ जी कुछ बड़े हो गए। तब राजा रानी आपस में सलाह करने लगे कि क्यों ना इनकी सगाई करके इनकी शादी की जाए। तब राजा और रानी ने प्रधान पंडित को बुलाकर जालंधरनाथ जी की सगाई की बात की। जब प्रधान पंडित वहाँ से चले गए तब जालंधरनाथ जी ने अपनी माता से पूछा कि हे माता, ये सगाई क्या होती है? तब उनकी माता ने बताया कि सगाई करके पत्नी को घर लाते हैं। तब जालंधरनाथ ने पूछा, पत्नी क्या होती है? माता ने उत्तर दिया, तेरे जैसी छोटी लड़की। तब ये सब बातें ध्यान में रखकर जालंधरनाथ अपने साथियों के साथ खेलने चले गए और मित्रों से कहा, मेरे माता-पिता मेरे लिए पत्नी मंगवा रहे हैं, वह किस वास्ते होती है? अगर आप लोगों को पता हो तो मुझे समझाओ। तब जालंधरनाथ जी के दोस्तों को उनके अज्ञान पर बड़ा आश्चर्य हुआ। फिर उन्होंने सारी बातें विस्तार पूर्वक समझाई। तब वे सोचने लगे, ये संसार कितना गया गुजरा है, जो उत्पन्न होने का स्थान है उसी को भोगने के कार्य में प्रवृत्त होना चाहते हैं।
जब गांव के सीमा रक्षकों ने उन्हें जाते हुए देखा कि ये तो राजकुमार है, तो उन्होंने डर के कारण उनसे कुछ नहीं कहा और ये सूचना राजा को दे दी। ये सूचना सुनकर राजा घबरा गया और राजकुमार को ढूंढने के लिए जंगल की ओर चल दिया। बहुत तलाश करने के बाद भी जब जालंधरनाथ जी का कोई पता नहीं चला तो वे बहुत घबरा गए। पुत्र वियोग में राजा रानी बहुत बेचैन थे। जालंधरनाथ जब जंगल में जाकर घास पर सोए तो घास में अग्नि लगकर जालंधरनाथ जी के निकट आ गई और अग्नि ने अपने बेटे को पहचान लिया। उसे सुरक्षित स्थान पर लाकर रख दिया और सोचा, ये कैसी स्थिति में आ गया है। इसी चिंता में अग्नि ने प्रकट होकर अपने बेटे को जगाया और गोद में उठाकर पूछा, बेटे यहाँ आने का कारण बताओ। तब जालंधरनाथ ने पूछा, तुम मेरी माता कैसे हुई? अतः अग्नि ने उन्हें सारे जन्म कथा बताई। जालंधरनाथ को सारी कथा सुनने के बाद अग्नि ने पूछा, अब तेरा क्या इरादा है? बात सुनकर जालंधरनाथ बोले, आपको तो सब पता है, मेरे कहने से क्या होगा, फिर भी मैं बता देता हूँ। मुझे ये दुर्लभ मानव शरीर मिला है, कुछ ऐसा उपाय होना चाहिए इससे इसका कल्याण हो, नहीं तो ये जन्म धारण करने का कोई लाभ नहीं। मैं चाहता हूँ कि मेरा यश त्रिभुवन में फैले और मैं अमर हो जाऊं। आप कुछ ऐसा उपाय करो। अपने बेटे की अपूर्व इच्छा सुनकर अग्नि को अपार आनंद हुआ। उसने जालंधरनाथ की खूब प्रशंसा की। जालंधरनाथ सबसे अधिक प्रबल हो, इसीलिए अग्निदेव उन्हें भगवान दत्तात्रेय जी के पास ले गए। दोनों की भेंट वार्ता कराकर उनका साक्षात्कार करवाया। दत्तात्रेय जी ने अग्निदेव से पूछा, आपका यहाँ किस प्रकार से आगमन हुआ है और साथ में ये बालक कौन है? तब अग्निदेव ने सारी कथा सुनाई। मैंने शंकर जी के शरीर से कामदेव भस्म किया था, उसे मैंने अब तक पेट में रक्षक करके रखा है और वृषभा राजा के यज्ञ कुंड से इस जालंधरनाथ की उत्पत्ति हुई है। अब इसे आपके चरणों में अर्पण करता हूँ। आप इसकी रक्षा करो और उपदेश देकर चिरंजीवी बनाओ। इस पर दत्तात्रेय जी ने कहा, आपकी मनोकामना मैं पूर्ण करूंगा, परंतु जालंधरनाथ को बारह वर्ष तक यहाँ रहना होगा। जब अग्निदेव जालंधरनाथ को वहाँ छोड़ने के लिए तैयार हो गए, तब दत्तात्रेय जी ने जालंधरनाथ को गोदी में बैठाकर उनके सिर पर हाथ फेरा और उनकी अज्ञानता दूर की। तब जालंधरनाथ को ज्ञान की प्राप्ति हुई। दत्तात्रेय जी जालंधरनाथ को अपने साथ लेकर रोज नित्य घूमने को भागीरथी तट पर जाते और वहाँ स्नान ध्यान के पश्चात विश्वनाथ दर्शन और कोल्हापुर में भिक्षा और पंचलेश्वर में भोजन किया करते थे। इस तरह जालंधरनाथ बारह वर्ष तक दत्तात्रेय जी के साथ साथ रहकर शास्त्र विद्या में प्रवीण हो गए।
उसी तरह वेद, पुराण, शास्त्र, व्याकरण आदि में भी प्रवीणता प्राप्त हुई। दत्तात्रेय जी ने देवताओं की आराधना कराई, तब सभी देवता जालंधरनाथ को वरदान देने के लिए पृथ्वी पर उतरे। अग्निदेव भी आए। जालंधरनाथ को संपूर्ण विद्याओं में निपुण देखकर अग्निदेव को बहुत खुशी हुई। अब सभी देवताओं को प्रसन्न कर और भुजा भेंट कराकर प्रार्थना की, अब इसे वरदान दो। इस प्रकार की वाणी सुनकर अग्निदेव ने जालंधरनाथ को कंधे पर बैठाकर बारी बारी सब देवताओं के दर्शन कराए। पहले जिन देवताओं से मच्छिंद्रनाथ ने वरदान प्राप्त किए थे, उन्हीं देवताओं ने जालंधरनाथ को भी वरदान दिए। तब जालंधरनाथ ने बारह वर्ष तक बद्रिका आश्रम में जाकर तपस्या की। जब वे कसौटी पर खरे उतरे तो सभी देवताओं ने उनकी प्रशंसा की और आशीर्वाद देकर ब्रह्मा, विष्णु, महेश अपने अपने स्थान को आनंदपूर्वक गए। बद्रिका आश्रम में बद्रीनाथ ने अग्नि व जालंधरनाथ को तीन रात्रि पर्याप्त अपने पास रखा। उस समय विकट घटना घटी जिसकी कथा शिवजी ने सुनाई थी, जिसकी कथा मैं आपको अगली वीडियो में बताऊंगा। अगर आपको कथा अच्छी लगे तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।